नमस्तार आप देख रहे हैं आर्पियस समाचार मैं हूँ आपके साथ रगुनात्विसास्तास्री नजर डालते हैं आज की कुछ खास ख़बरों पर इंडिया एक्स्पो ग्रेटर नुएडा में भारत जल सपताथ 2022 के उधाटन पर राश्पत दुर्प्दी मुर्मु का भाशड़ और अजर लिए भाशड़िय प्रमु कुछ लुटिक उदेख टुट्रिक उराजवां एदने घिमती अन्देवं का जिए उताथ चर्दीप उतर प्रेश्की मुत्रिक तुमु की जोगी आरिकनां तुमु की जल जलसक्तिमंटरी पुष प्रशड़िया जलसक्तिमंटरी प जर्शत्री राज्य मंत्री, श्री प्रहलात जिंग पटेल जी, विश्चिस और तुदू जी, सामने के थुए सभी मंत्रियों, MPs, MLS, सभी महानु होगों, अन्यों गडमन्यों अतित्यों, इस समिलन में भाग ले रहे देश की देश की प्रतियों देवियों, सभी को नमस्क आज मुझे सेफें इंडिया वटावेक गाटन करके हार्दी प्रस्वनाता हो रहें, मुझे कुछी एक, पांच किन तब चलने वाले, इस आयाजन ले, इस विजस से आये विशेशज्या, जोल जेसे समसावई मुद्धे पर जद्ध्य करेंगे, और इसके संग्रत्षण के उपाय सुझाएंगे, मैं इस महत्तपुन आयाजन के लिए जल शक्ति मंत्री श्री गजंद्र सिंद्ध सकाद जी, उनके सहोयोगियों और उत्तरपले सरकार की सरहना करती है, जोल के बिना किसी ही जीवन की कल्पना असम्हब है, भार्योत्यों सब्धता में भी, जीवन मे और जीवन के बाद की जात्रा में भी, जल का महत्ती है, आप लोगों में से जदा तो लोगों ने प्रिशी भगिरत द्वारा पवित्र गंगा की जीवन पर लाने का नदी का कारों सुना होगा, आपने पुरुखों को मोख्यों दिलाने के लिए उन्होंने तपस्चा की औ और गंगा नदी का पुरुथी पर अवत्रन हुआ, विध्यन के इस यूग में एक कहानी भले ही निथक लगे, पर इसका सार है जोल का हमारे जीवन में महत्तो, भारत्य सप्यता में पानी का गईवर उप्पे जना जाता है, रिक बेद में लिखा है, या आपो दिप्या उतोवा स्रबंती खनित्रमा, उतोवा याहा सोयो जाहा, समुद्राइप्था याहा सुचोय हो, पावकास्ता आपो देविरी हो मामबन्तु, अर्थार, जो जल अंतरिक से उत्पन्न होते हैं, नोधी के रुप में बहते हूं, जो खोद कर निकाला जाते हैं, अथोबा जो अपने आप उत्पन्न होकर सागर की अर्गती करते हैं, जो दिप्तियोक पवित्र करने वाले हैं, ये देविरी जल यहां हमारा रख्षा करें, इही बजही की पानी के समस्त स्रोतों को वित्र मना जाता है, लगभक खार धार्मिक स्तल नदी के तटपस स्तीते, ताल, तलेया और पखोरों का स्तान समाज में पवित्रता का होता रहा हैं, पर बर्तमन समय पर जो डाले कर केई बार स्तीती चिन्ता जने हला, बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण आमारी नदियों में और जलासय की हाल खीड हो रही है, गौंगा के पखरें सुख्रें, गाउं में पखरी का हलत खराब होते जा रहा है, के इस्तानियों नदियां बिलुप्त हो रहा है, क्रिसी और उज्योगों पर जल का दहन जरूर से ज्यादा हो रहा है, धर्ती पर पर्यावरां संतुरन बिगड़ते लगे हैं, मोसम का मिजाज बदल रहा है, और बेख सम्मोसम अतिब्रुष्टी आम बात हो गया है, इस तरह की परिस्तिति में पानी के मेनेजमेट पर बिजार भीमस करना बहुती सरानियों बदम है, इसके कई पहलू है, मिजाल के तरफर कृसी छेत्र में बिभिड़ता के साथ एसे फसले लगाई जाएं, जिसमें पानी की खपत कोम हों। गुजराट का सोराश्क छेत्र आपने भोगोलिक स्तिति के कारण जल अभाग छेत्र था। 25 साल पहले महिलाओंदारा सीर पर घडा लेका पानी लाना एक आम दिन जर्या थी। शेहरों में वाटर टेंकस तरा पानी की सप्लाई होती थी। पानी माफ्या का बोल बाला था। आज ये सब इतिहास बन गए है। सोईने जोजना उहां पानी के मेनेजमेट का उत्तुष पुदाहरन है। उन्यों कई राजजने भी इस तरह के फसल प्रयोग किये हैं। देबियों और सोजन। मुझे ये जानकार प्रसंता हो रही कि इस वाटर रुईक के दोरान जल से जुड़े विभिन्न विशोयों पर सेमिनार और उन्यों कार्योक्रम आयोजन किये जाएंगे। जिन में ना सिर्फ जल समरक्षां बल्कि परियावरां, प्रिसी और विकास से जुड़े औनेक पहलों पर भी जड़ चाहों है। ये मुद्धे सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्चों के लिए प्रासंग निक है। जल का मुद्धा राष्ट्यों सुरक्षा से भी जुड़ा हुआ है, क्यूंकि उपलब फ्रेश वाटर का बहुत बड़ा हिस्सा दो या अधिक देशों के बीच में फेला हुआ है। ये संजुग जल संगसाधन किसी भी देश द्वारा दूसरे देश के खिलाब खत्यार के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। और अंतराष्ट्यों संगर्ष का रूप ले सकता है। इसलिए जोल संगरोख्षोन और प्रबंधन में अंतराष्ट्यों सोहयोग का भी आवस्चोख है। एक खुशी की बात है कि देन्मार्क, फिनलांड, जर्मनी, इस्राइल और एरोपियान उन्योन इस आयोजन में भाग ले रहे हैं। मुझे आसा है कि इस मंचपर पिचारों और टेक्नोलोजिट्स के आदान प्रदान से भी सभी को लाब मिलेगा। देबियों और सोजनों आने वाले बर्सों में बढ़ती हुई जनसंख्या के सच्छो प्योजल उपलब कराना बहुत बड़ी चुन आती है। पानी का मुद्धा बहु आयामी और जटिल है जिसके समाधान के लिए सोब के प्रयास की जरुरोत है। जल सक्ति मंतरों इस कार्यों को लेकार संकल्थ बड़ी भारत सरकार ने वर्स 2019 में जोल जिवन मिशन की शुरुआत की थी। जिसका लक्ष्या बर्स 2024 हार ग्रामीन घर में नोल से जल पहुँचाना है। आपको ये जनकर कुशी होगी कि जल जिवन मिशन के प्रारम के समय देश में जहां केवल तीन क्रोड तेईस लाग क्रामीन घर में जल नोल से जल की अपुद्थी होती थी। ओही आप करीब 10 कर 43 लाग घर में नोल से जल की अपुद्थी हो रही है। इस मिशन से गाउन के लोगों को सच्छ पानी पिने के लिए मिल रहा है जिसके जल जनित बिमारियों में भी उल लखनियों कमी आई है। नोल से भरगर जल की अपुद्थी में पानी की बरबादी को तो रोका ही है। साथ ही उसके दुशित होने की संभावना को भी कम किया है। इस मिशन से हमारी बेहनों बेटियों को पानी के लिए समोई और उर्जा नोश्म नहीं करनी पड़ रही है। मोहिलाएं आप इस उर्जा और समोई को और रचनात्म कार्यों में लागा पा रहे हैं। पानी हमारे किसानों और पुर्शी के लिए भी एक प्रोमुक संभशाधन है। एक अनुमान के अनुसार हमारे देश में जोल संभशाधन का करीब 80 प्रस्पिसत पुर्शी कार्यों में उपयोग किया जाता है। अतहों सेचाय में जोल का समुचित उपयोग और प्रभंदन जोल संभशाधन के लिए बहुती महत्त पुर्णा है। गोर्श दोखाजर पंदर में शुरुकु गई प्रधान मंत्री कृशी सिचाय जोजना इस छेत्रों में एक बड़ी पहल है। देश में सिंचिप छेत्रों को बढ़ाने के लिए ये राश्ट व्यापी जोजना लागू की ज़ए है। जल समरक्षन लक्षो के अनुरूप ये जजना पार्ड्रों मर्प्रों सुनिश्चित करने के लिए सटिक सिचायी और वाटर सर्विंग सेविंग टेकनोलोजिस को अपनाने कभी परिकल्पना करती है। सरकार ने जल समरक्षन और जल संग्षातन प्रबंधन को पढ़ावा देने के लिए जल सक्ती अभियान शुरू किया है। जिसके अंतरगत पारंपरिक और अन्यो जल मिठायों का नभिनी करण बोरुयल का रियूज और रियजार्च वाटर सेट दिकास और गोहन बोनरोपन द्वारा जल सरक्षन और बोर्षा जल संग्षयों को पढ़ावा दिया जा रहा है। बेभियों और सोजनों आगामी दोसकों में भारत की सहरी आबादी के तेज गत्ती से बढ़ने का अनुमान है। सहरी करण के फल सरूप वाटर मेनेजमेंट और वाटर गवर्नर सिस्टम की आवस्चक्ता होगी। इस सिस्टम से जोल का सोमान और सोतत वितरण तोथा रिसाइक्लिंग जैसे कार्यों प्रभावी रूप से हो सके में। इन कार्यों को पूर्य करने के लिए टेकनोलोजी की अहम भूमिका होगी। इसलिए मेरी साइन्टिस्ट, टाउन प्लानार्स और इनोवेटर्स से अपिल है कि वे इन कार्यों के लिए अज्याधूनिक तक्निक दिक्सित काने का प्रयास करें। अभी हमने दो जल जद्धाओं अकेले टुडुजी और फिराबेन जी के सफलता की ताहानिया सुने। जिस प्रकार अकेले टुडुजी ने अपने चेत्रों में तमाम बाधाओं को पार करते हुए तालाबों का निर्माल्की और कुर्शी तथा किसानों के जिवन को बदला है। असंख लोग है जो जोल और पुर्याबरों सुनत्फों में सारानियो जोगदान दिये है। हम सब जानते हैं कि जल सिमीत है और इसका सोमुचीत उपयोग और रिसाइकलिंग ही इस सुग्षादोन को लंबे समय तक बनाया रखा सकता है। इसलिए हम सब का प्रयास होना चाहिए कि इस सुग्षादोन का मितव्योथा के साथ कुपभग करे। इसके गुरूपोज के प्रती खूद भी जागरूप रहे और लोगों को भी जागरूपता बनाया। मुझे उमिदें कि इस सेवेंद वाटार उइक के दोरां विचार मन्थन से जो अम्रित निकलेगा। और इस प्रुथी के प्रुथी भी के और मारवता के करलाण का राश्ता होगा। में आम लोगों, किसानों, उज्जपतियों और विशेसकार बाच्चों से ए अपिल करूँगी कि वे जोल सोरंख्षण को अपने आचार बेवार का हिज्जा बनाए। क्यूंकि एशा करके ही हाम आने वाली विडियों को एक बेहतोर और सुरक्षित काल देख सकेंगे। इसके साथी अपलों को बहुत कुनों पोन बधाई, धन्नबाद, जोई ही, जोई भारत।